हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, चौथे महीने से आपको एक काम ज़रूर कर लेना चाहिए। ये आपको नॉर्मल डिलीवरी भी आसानी से करवा देगी और आपको जितनी भी pregnancy में समस्याएं आती है वो नहीं आएगी। फ्रेंड्स, हमारे भारत में 10 में से 6% महिलाएं जो है एनीमिया से ग्रसित होती हैं। एनीमिया एक ऐसी बीमारी है जिससे कि प्रीमेच्योर बर्थ होता है, यानी कि आपकी प्रीमेच्योर डिलीवरी होती है, आपके शिशु का वज़न कम रह जाता है, आपके शिशु जो है कुपोषण का शिकार हो सकता है, आपके शिशु का विकास अच्छे से नहीं हो सकता है अगर आपको pregnancy में एनीमिया हो गया तो। और आपके शिशु का जो माइंड का ग्रोथ है, दिमागी जो ग्रोथ है, वो भी बीच में रुक जाता है जब आपको एनीमिया की समस्या हो जाती है तो। इसके बाद अगर आपकी डिलीवरी हो जाती है तो आपको भी बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। जब आपके अंदर एनीमिया की खत एनीमिया हो जाता है, एनीमिया का खतरा रहता है या फिर हीमोग्लोबिन कम हो जाता है, तो आपको जो है डिलीवरी के बाद आप चिड़चिड़ापन आप में हो जाता है, आपको बहुत सारी समस्याएं आपको आने लगती हैं। तो फ्रेंड्स, क्या होता है ना कि आपको 30 से 60 एम जी आयरन की रोज़ आपको लेना चाहिए। 30 से 60 इतना आपको आयरन की अपने बॉडी में इंटेक डेली का डेली करना चाहिए। अगर इससे आप कम करेंगी तो आपको एनीमिया का खतरा हो सकता है। फ्रेंड्स, क्या होता है, आजकल सरकार भी बहुत रूल निकाली हुई है। अगर आप जो है pregnancy कंसीव की हैं तो आप सरकारी हॉस्पिटल में आप अपना ट्रीटमेंट ले रही हैं, तो अगर आप जाएंगी तो वहाँ पे फ्री में आपको आयरन की सप्लीमेंट दिया जाता है। क्या होता है कि आयरन की सप्लीमेंट आपको फ्री में डॉक्टर देती है, तो कई महिलाओं में जो है आयरन की सप्लीमेंट लेने से उनको कॉन्स्टिपेशन की समस्या होने लगती है। तो फ्रेंड्स, इसको आप अपने डाइट से भी जो है आयरन की कमी को पूरी कर सकती हैं आप, अगर आप करना चाहेंगी तो आपके शिशु का विकास भी अच्छे से होगा। अगर जो मैं आपको दो डाइट बताऊंगी आज, एक डाइट बताऊंगी आयरन की कमी को पूरा करने के लिए और एक डाइट बताऊंगी जिसको आप लेंगी तो आपको आयरन की कमी पूरी नहीं होगी, वो आपको नुकसान करेगी। तो सबसे पहले तो आपको आयरन की कमी पूरी करने के लिए हरी पत्ते, जितनी भी हरी पत्तेदार सब्जियां हैं, तरोई, गोभी, लौकी, जो है मेथी का साग, पालक का साग, जितनी भी सागें हैं, ये सारे चीज़ को अपने जो है डाइट में शामिल करना है आपको। इनमें बहुत ही भरपूर मात्रा में आयरन, पालक है ये आयरन का स्रोत होता है, तो इसको आपको लेना है। इसके बाद सारे जितने नट्स होते हैं उसको आपको लेना चाहिए। आप किशमिश के जगह मुनक्के का अगर इस्तेमाल करेंगी तो ये आपको काफ़ी बेनिफिट देगा। मुनक्का हो गया, अंजीर हो गया, इसको आपको डेली रूटीन में आपको लेना चाहिए। बादाम हो गया, काजू हो गया, इसके बाद अंजीर हो गया, ये सारी आयरन की स्रोत है और इसको आपको लेना चाहिए। इसके बाद आपको जो है एक कटोरी दाल अपने खाने में ज़रूर लेना चाहिए। दिन भर जो 24 घंटा का आपका डाइट है उसमें एक कटोरी दाल आपको होना ही होना चाहिए। हर तरह का दाल आप डेली के रूटीन में बनाएं और डेली के रूटीन में आप एक कटोरी दाल आपको लेना ही लेना चाहिए। दाल में आयरन की मात्रा और प्रोटीन की मात्रा भरपूर मात्रा में पाई जाती है, तो इनको आपको अपने डाइट में ज़रूर इंक्लूड करना चाहिए।
इसके बाद दूध और दही, इन दूध से बनी चीज़ों का और दही एक कटोरी आपको ज़रूर लेना चाहिए। दूध से बनी पनीर हो गया, आप दूध ले लीजिए। आप दूध से बनी कोई भी चीज़ आपको खाना चाहिए जिसमें कि प्रोटीन और आयरन दोनों भरपूर मात्रा में आपको मिलेंगे। कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में दूध से मिलता है। इसके बाद आप ले लीजिए रागी। रागी आता है ना, रागी, बाजरा, इन सब चीज़ों को आप अपने डाइट में ज़रूर शामिल करें। रागी का आप हलवा बना लीजिए, चपाती बना लीजिए, रोटी बना लीजिए, पराठे बना लीजिए, कुछ भी बना लीजिए। इसके बाद बाजरे की खिचड़ी बना लीजिए। बाजरे का ठंडे का मौसम है तो उसको आप आटे को रोटी बना लीजिए। ये सारे चीज़ को अपने डाइट में इंक्लूड करेंगी तो आपको दवाओं की कम ज़रूरत पड़ेगी। और फ्रेंड्स, किशमिश, किशमिश की जगह आप मुनक्के, मुनक्के में ना बीज होते हैं, ब्लैक कलर का होता है, उसको अगर आप चार पाँच लेके और भिगो के और उसका पानी सुबह उठ के पिएंगी और मुनक्के को खा लेंगी और उसके साथ अंजीर भी भिगो के खा लेंगी तो ये आपको गैस कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देगा और ये आयरन का बहुत अच्छा स्रोत है। तो आप इसको गैस कॉन्स्टिपेशन अगर हो रहा है तो इसको आप ज़रूर खाइए, आपको गैस कॉन्स्टिपेशन ये नहीं होने देगा। अब दूसरा जो डाइट है उसको जान लेते हैं जो कि आप लेंगी अपने चौथे महीने में तो ये आपको नुकसान करेगा। चाय और कॉफ़ी, अगर आप अपनी pregnancy में चाय और कॉफ़ी खाने के तुरंत बाद लेती हैं तो ये आपके आयरन की जितने भी आयरन आप ले रही हैं उसको ये पूरा डैमेज कर देता है। ये आपके अंदर हीमोग्लोबिन की कमी कर देता है, खून की कमी कर देता है। आयरन, चाय और कॉफ़ी में कैफ़ीन बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है और कितने परिवार में मैंने देखा है कि खाने के तुरंत बाद चाय और कॉफ़ी पीने के शौकीन होते हैं। तो आप इस समय इसको अवॉइड करें, क्योंकि आप pregnancy कंसीव की हैं, प्रेग्नेंट हैं, तो इस चीज़ को आपको ख्याल करना पड़ेगा कि आपको चाय और चाय और कॉफ़ी का इंटेक बहुत बहुत कम रखना है। अगर रखना है तो सुबह एक कप पी लीजिए, और भी खाली पेट नहीं, कुछ खाने के बाद ही आपको चाय कॉफ़ी कुछ भी पीना है। और ज़्यादा आप पीना चाहती हैं तो शाम को पी लीजिए। इसके अलावा आपको चाय कॉफ़ी का इंटेक नहीं करना चाहिए, खाने के तुरंत बाद तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। डेढ़ दो घंटे के बाद ही आपको अगर पीने की शौकीन है तो पीना चाहिए, नहीं तो ये आपके आयरन की जितने भी आयरन आप ले रही हैं सबको ये डैमेज कर देगा, तो आपको नहीं लेना चाहिए।
फ्रेंड्स।
चौथे महीने से अगर इन सारे चीज़ को आप ख्याल कर लेंगी और अपने डाइट में ये सारे चीज़ को इंक्लूड करेंगी, फॉलो करेंगी, तो आपको नॉर्मल डिलीवरी आसानी से हो जाएगी और आपको कोई समस्या भी नहीं आएगा। और चौथे महीने से थोड़े बहुत आप एक्सरसाइज भी करना शुरू कर दें, जिससे कि आपको नॉर्मल डिलीवरी होने में कोई समस्या ना हो। और जो मैंने डाइट बताया है उसको इंक्लूड करके आप देखिए 110% आपको नॉर्मल डिलीवरी होगी, आपके शिशु का वज़न कम नहीं रहेगा, आपको एनीमिया का खतरा नहीं होगा। आई होप कि सारी जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद।